में कांग्रेस कमेटी की प्रवक्ता हैं। डॉक्टर सुधा जी, आपको भी बहुत बधाई और स्वागत आपका परिचर्चा में।
जी बहुत धन्यवाद। जी।
कांग्रेस इस अवसर को कितना बड़ा मानती है? आपकी सरकार थी, आप लागू नहीं कर पाए, क्रेडिट मोदी सरकार को जा रहा है और उन्होंने एक बड़ा ऐतिहासिक कदम उठाया है।
ब्रजेश जी, आ, मैं सबसे पहले अपनी आधी आबादी को बधाई देती हूँ कि जो सपना राजीव गांधी जी ने देखा था और जिस सपने को पूरा करने के लिए हम लोग अनवरत लगे हुए थे, वो सपना पूरा हुआ। कम से कम देर आए दुरुस्त आए, आए तो कम से कम। यहाँ पे जब बात हो रही है, अभी हमारी साक्षी बहन ने बहुत अच्छी बात कही कि 2010 में राज्यसभा में बिल पारित हो चुका था और चार साल तक हमने इसको लोकसभा में प्रस्तुत नहीं किया। इन्होंने बोला बिल्कुल बहुमत नहीं थी, साथ में आपका लोग पार्टियां थी, हम साथ में थे, नहीं कर पाए। आप 2014 से अभी तक क्यों नहीं ला पाए? इसका बहन आप बोलना भूल गई। आप आए, देर में आए, लेकिन दुरुस्त आए कम से कम, क्योंकि अगर हम विरोध में होते, वोटों की संख्या, मतदान की जो संख्या आपको बता रही है कि हम जिस सपने को देख रहे थे उस सपने, बिल्कुल उस सपने को पूरा करने में आप में से हम कहीं से अलग नहीं हटे।
हम्म हम्म फोर फाइव फोर। हम्म
हमने उस सपने को पूरा करने का पूरा प्रयास भी किया।
आप बिल का तो सपोर्ट कर दिया आपकी पार्टी ने, राज्यसभा में भी करेगी।
बिल्कुल जी।
आप क्या इसमें चेंजेस चाहती हैं?
देखिए, हमारे नेता ने और खड़गे जी ने सीधे कहा कि हमें जो ओबीसी और जितने माइनॉरिटीज़ हैं जिनको हमें देने की ज़रूरत है, क्योंकि जाहिर सी बात है सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक रूप से अगर आप महिलाओं को आगे नहीं करेंगे तो आपकी जो जुमलेबाजी है या सिर्फ दिखावा करने की कोई बात है, उससे कुछ होने वाला नहीं है। हितैषी अगर आप होते, अभी आपने सुना होगा मोदी जी ने कहा कि पूरा विश्व महिलाओं को देख रहा है, सच में देख रहा है।
हम्म
मणिपुर से होके जंतर मंतर की घटनाएं महिलाओं के ऊपर जिस तरह से आपने कार्रवाइयां कराई और अपने मंत्रियों पे कोई बात नहीं की, जवाब नहीं दिया, उसके लिए विश्व देख रहा था, विश्व देख रहा है।
क्या आपकी पार्टी कास्ट सेंसस को सपोर्ट करती है जो इशू Samajwadi party ने उठाया?
ओलंपिक, देखिए देखिए ब्रजेश जी, ब्रजेश जी, जाहिर सी बात है अगर सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक रूप से कुछ लोग पिछड़े हैं, ये हमारा कर्तव्य बनता है। आप भी जानते हैं कि हमारी सामाजिक जो व्यवस्था है, खास करके उत्तर भारत की अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो पुरुषसत्तात्मक सत्ताएं हैं उसकी वजह से स्त्रियां आर्थिक और सामाजिक रूप से आगे नहीं है।
ओके।
और खास करके जी।
सवाल नंबर दो, आपको जब अवसर मिला तब आप इसे कानून की शक्ल अख्तियार नहीं कर पाई आपकी पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार।
जी। जी। जी।
आप इनसे उम्मीद करते हैं कि जो काम आपने नहीं किया है इन्होंने कानून तो बनाने जा रहे हैं, अब आप चाहते हैं कि ये तत्काल कर दें।
नहीं, देखिए तत्काल कर सकते थे, आज नहीं, 2014 में कर सकते थे, 15 में कर सकते थे, 16 में कर सकते थे, 17 में नहीं कर सकते।
आप 2010 में कर सकती थी।
अगर कर सकते होते, आप जानते हैं अगर संख्या होती और हमारे गठबंधन गठबंधन बिल्कुल जाहिर सी बात है, जो चीजें हमें अधिकार 10 साल पहले मिल जाता हम नहीं कर पाए, खेद तो होगा ही होगा, हम चाहते थे।
आपको खेद है इस बात का कि आपकी पार्टी नहीं कर पाई?
अब सोचिए 10 साल का इंतजार ऐसे गया, अभी न जाने कितने वर्ष और लगेंगे। खेद क्यों नहीं होगा, सबको खेद होना चाहिए इस बात का।
बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ बनी रहिएगा। बहुत।